नमस्कार छात्रों। तो छात्रों, आज हम जानेंगे अपने हम हमारे जो देश में कुछ रिलीजन रिलीजियस फेस्टिवल होते हैं और कुछ नेशनल फेस्टिवल होते हैं, तो उनमें अंतर, क्या अंतर होता है, आइए कुछ बातों के माध्यम से जानते हैं। राष्ट्रीय त्यौहार और धार्मिक त्यौहार में क्या अंतर है? तो छात्रों, आप जानते होंगे, थोड़ा बहुत तो आपने पहले भी पढ़ा होगा कि हमारे राष्ट्रीय फेस्टिवल, नेशनल त्यौहार और धार्मिक त्यौहार में क्या अंतर है। तो राष्ट्रीय त्यौहार छात्रों देश के प्रत्येक नागरिक द्वारा मनाए जाते हैं। राष्ट्रीय त्यौहार जो होते हैं देश के प्रत्येक नागरिक के द्वारा मनाए जाते हैं, जबकि धार्मिक त्यौहार अपने अपने धर्म के अनुसार लोग मनाते हैं। इतना तो आप जान गए होंगे कि राष्ट्रीय और धार्मिक त्यौहार में क्या अंतर है। तो कुछ और उदाहरणों के माध्यम से जानते हैं। राष्ट्रीय त्यौहार देश की इतिहास से जुड़ा होता है। राष्ट्रीय जो त्यौहार होते हैं वो देश के इतिहास से जुड़े होते हैं, जबकि जो धार्मिक त्यौहार हैं वह धर्म और उनके भगवान के इतिहास से जुड़े होते हैं। राष्ट्रीय त्यौहार देश में समान रूप समान रूप से मीन एक जैसे इक्वल क्वालिटी को रूप इक्वल रूप से मनाए जाते हैं, मीन समान रूप से मनाए जाते हैं, जबकि धार्मिक त्यौहार लोग अपने अपने धर्म के अनुसार मनाना पसंद करते हैं। भारत के राष्ट्रीय त्यौहार स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस आदि हैं। ये क्या है? राष्ट्रीय त्यौहार हैं ये भारत के। जबकि भारत के अंदर अनेकों धर्म होने के कारण कई धार्मिक त्यौहार मनाए जाते हैं। तो आप जानते ही हैं जो हमारा इंडिया है उसमें विभिन्न सभी धर्मों के लोग रहते हैं और सभी धर्मों के अपने अपने फेस्टिवल होते हैं, जैसे होली, दिवाली, ईद, बैसाखी, क्रिसमस आदि। तो आशा करती हूँ कि आपको यह त्यौहार, राष्ट्रीय त्यौहार और धार्मिक त्यौहार में डिफरेंस पता चल गया होगा, मीन अंतर पता चल गया होगा। तो इनके बारे में कुछ और जानकारी। हमा, अवर, हमारे त्यौहार मीन अवर फेस्टिवल, धार्मिक त्यौहार रिलीजियस फेस्टिवल्स।
और राष्ट्रीय त्यौहार और National festivals. तो पहले हम धार्मिक त्योहारों के जानते हैं कि कौन-कौन से होते हैं। होली, जन्माष्टमी, ओणम, दिवाली, दशहरा और भी कई हैं। तो ये सारे कौन से त्यौहार हैं हमारे? धार्मिक त्यौहार। छात्रों ध्यान से देखना, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। लास्ट में आपके लिए कुछ प्रश्न हैं जो आप पिक, कुछ पिक्चर के माध्यम से आपको बताना है कि कौन सी पिक्चर है और कमेंट करके ज़रूर बताना। तो वीडियो को ध्यान से और अंत तक बिना स्किप किए आपके जानकारी के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, तो देखना। ये थे हमारे कुछ धार्मिक त्यौहार। और राष्ट्रीय त्यौहार के बाद हैं स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, गांधी जयंती और भी होते हैं, परंतु हम थोड़े से ही इसमें शामिल कर रहे हैं क्योंकि आपका चैप्टर है और चैप्टर में ईवीएस में भी है और हिंदी में भी है, इसीलिए मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाया है कि प्राइमरी सेक्शन के बच्चे जो हैं इसको ध्यान से सुने और पढ़ें। तो कुछ और त्यौहार हैं जैसे दिवाली, दशहरा, महाशिवरात्रि, जन्माष्टमी, होली, पोंगल, रामनवमी और हनुमान जयंती, वट सावित्री, नागपंचमी, राखी पूर्णिमा, बसंत पंचमी, गणेश चतुर्थी, नए साल के त्यौहार। अब नए साल के भी कुछ त्यौहार होते हैं जैसे गुड़ी पड़वा, शिवाजी जयंती, बिहू और ओणम, बराह वफात, हज, ईद उल अजहा, ईद उल फित्र और मुहर्रम, सेरे गुल फरोशान। तो ये थे कुछ मिले जुले त्योहारों के नाम। और आगे जानते हैं आपके लिए प्रश्नों के माध्यम से। तो आपके सामने अभी एक चित्र देखकर बताइए कि ये कौन सा त्योहार मनाया जा रहा है। ये रहा चित्र। कमेंट करके ज़रूर बताना कि इस चित्र में कौन सा त्योहार मनाया जा रहा है।
तो जान गए होंगे आप कौन सा त्यौहार मनाया जा रहा है। ये है दशहरा। कौन सा त्यौहार बच्चों? दशहरा। लिखना भी और बोलना भी सीख लेना। नेक्स्ट प्रश्न, भारत कब आज़ाद हुआ था? Mean when India became independent. कब हुआ था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। फिफ्टीन अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन में छात्रों हमारा जो भारत देश था आज़ाद हुआ था। फिफ्टीन अगस्त तो सभी को याद रहता है, बट जो हमारा सन है उसको भी साथ में याद रखना है, 1947। नेक्स्ट प्रश्न, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और और कुछ जीके के प्रश्न चाहिए तो ज़रूर लिखना। अब रंगों का त्यौहार किसे कहते हैं? Which festival of the colour, ये तो सबको पता होगा, पता है ना? तो ये रहा उसका आंसर, होली। किसी भी तरीके से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। Which festival of colour, Holi. चित्र देखकर बताइए कि कौन सा त्यौहार मनाया जा रहा है। अब फिर और एक चित्र, अब इस चित्र को देखकर बताओ कि ये कौन सा त्यौहार सेलिब्रेट हो रहा है। सोच लिया, समझ गए होंगे। तो ये रहा आंसर, जन्माष्टमी। गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? सोचो सोचो जल्दी से कि गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है। व्हेन रिपब्लिक डे सेलिब्रेटेड. कुछ बच्चों को हिंदी आती है तो इंग्लिश नहीं आती, तो इंग्लिश आती है तो हिंदी नहीं आती। मेरा यही सिखाने का मकसद है कि बच्चों को दोनों लैंग्वेज आनी चाहिए, इंग्लिश और हिंदी। दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो ज़्यादा नॉलेज आप ग्रहण कर पाएंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखते रहिए और जीके के प्रश्नों का आनंद मानते रहिए। तो गणतंत्र दिवस कहते हैं रिपब्लिक डे को, और ये मनाया जाता है बच्चों छब्बीस जनवरी में, ट्वेंटी सिक्स जनवरी को। कब मनाया जाता है? छब्बीस जनवरी को। दशहरा में किस किस के पुतले जलाए जाते हैं? अब तो सभी कंफ्यूज होंगे, जल्दी से माइंड दौड़ाओ और नाम बताओ कमेंट में। कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना इस उत्तर देखने से पहले कि दशहरे में किस किस के पुतले जलाए जाते हैं।
तो ये रहा आंसर छात्रों, दशहरा में रावण, कुंभ, मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतले जलाए जाते हैं। हर वर्ष जलाए जाते हैं। किसके पुतले? रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण के। तभी तो आपको ये भी पता होगा कि दशहरे से हमें क्या शिक्षा मिलती है। तो आगे जानते हैं इसके बारे में। ये रहा प्रश्न, राजा दशरथ के चारों पुत्रों के क्या नाम थे? एक और जी के प्रश्न कि राजा दशरथ जो थे कहाँ के राजा थे, ये आप कमेंट करके ज़रूर बताना और उनके पुत्रों के नाम आपके स्क्रीन पर। राजा दशरथ के छात्रों चार पुत्र थे। कौन कौन? राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। इनको लिखना भी सीख लेना और बोलना भी सीख लेना, क्योंकि कई पाठ में दिया गया है। ये पाठ भी हैं आपकी क्लास में, third, fourth, six, fifth, six में भी होते हैं, पूछे ही जाते हैं ये एट्थ तक। ये बातें तो आपको माइंड में। नेक्स्ट प्रश्न, दशहरा छात्रों किसका प्रतीक है? जल्दी सोचो कि दशहरा किसका प्रतीक है। सोच लिया? ये रहा उसका आंसर। आशा करती हूँ कि आपका सही होगा। दशहरा बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है। नेक्स्ट प्रश्न, नीचे चित्र में कौन सा दिवस मनाया जा रहा है? कमेंट, ये आपके लिए है प्रश्न कि कमेंट करके बताइए बॉक्स में कि ये जो दिवस है कौन सा फेस्टिवल है, सेलिब्रेट हो रहा है। आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। आपके उत्तर का इंतज़ार रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न, दो प्रश्न डाले हैं। चित्र में किस नाटक का पात्र है और पात्र और नाटक का नाम कमेंट करके ज़रूर बताएं। बताओगे ना? मैं ज़रूर आपका प्रश्नों के उत्तर का इंतज़ार करूंगी। कमेंट करके ज़रूर बताना। देखिए कि नाटक का नाम और उसके पात्र का नाम जिसकी फ़ोटो है, ये दोनों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए जीके प्रश्नों के साथ।
प्यारे बच्चों, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो का नया नोटिफिकेशन मिल सके। लाइक और शेयर भी जरूर कर देना।